मुरादबाद जुनपत की तेहसील वा थाना काट अंतरकत महुला पढचाई या उम्विकला निवासी आरिफ वा अन्ने लोगों ने अपनी जमीन पर दबंगो द्वारा अवैत कपजा किये जाने का प्रयास करने वालों के खिलाब कटोर कारेवाही की मांग उठाई है ब्रस पुलिस अधिक्षक को एक शिकायती पत्र भी पेश गया जिसमें आरोप लगाया गया कि उनकी जमीन उनके नाम सरकारी अभी लेकों में धर्ज है जिसकी पूर में जाजबी कराई जा चुकी है जाज में यह भी पाया गया है कि इस जमीन पर इनी लोगों का मालिकाना हक है लेकिन गाउं के रिजबान, आरिफ, उस्मान, इमरान, इर्फान, पुत्रगन, नाजीर उनकी फसल को कई बार उजाड़ चुके हैं और उनकी जमीन पर अवैत कबजा करने का कई बार प्रयास कर चुके हैं माना करने पर उन्हें जान से मारने, वह जूटे मुकदमे में फसाय जाने की धमकी दी जाती है प्रातना पत्र में ये भी का गया, उनकी जमीन पर कबजा करने वाले रिजबान आदी दबंग किसम के लोग हैं और उन्हें हर समय इन लोगों से अपनी जान का खतरा रहता है पुलिस को कई बार सूचना दी जा चुकी है लेकिन दबंगों के खिलाफ पुलिस द्वारा कोई कठोर कारेवाही नहीं की गई एस एस पी से दबंग लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्च कर कटोर कारेवाई करने की मांग उठाई गई है और दूसरी पालिटी दमगें नाजिर का लड़का रिज्वान आरिफ और हिमरान उस्मान और इर्पान यह जबर जसी मेरी जमी गफचा रहा है मैं अधिकारियों से मिल शुका हूं कर लागें आप नोगाई करी मेरे कोई वो नहीं हुई और इसके अनुसार वो जूटा मुक्षा मेरे उपपर जबके मैं कल भी कांट तैसील में था और मरवाद भी आ था मैं चाहिए मेरी आप लोकेशन निकाल लो गई मैं जंगल की लोकेशन नहीं आएगी मेरी लोकेशन हमागी आगा जंगल गया तुम्हें जेल पर आज किसे मिले ते आप आज कप्तान साब के रहे इस वर खड़ा कना चाहते हैं साब होुआ है